मेहनत करके इतने आगे निकल जाओ कि तुमसे जलने वाले तुम्हारे पीछे सिर्फ दौड़ते रहें। नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. मैराथन मनोविज्ञान की जो सीरीज चल रही है, वीडियो संख्या है ट्वेंटी टू बाईस। आज की सीरीज के अंदर हम बात करेंगे अधिगम वक्र से जुड़े हुए सवालों की। पिछली जो 21 नंबर सीरीज़ थी, आखिरी जो प्रश्न मैंने पूछा था उसका एक मित्र ने जवाब दिया था और किसी ने नहीं दिया कि पियाजे के अनुसार मानसिक प्रतीकों में संसार को निरूपित करने का हमारा सबसे लचीला साधन है, तो उसका विकल्प था ए भाषा। यह सही होगा। वीडियो को लाइक करना है, सभी ग्रुप में शेयर करना है। आज की सीरीज़ का पहला प्रश्न, क्रम निर्धारित करने की क्षमता कहलाती है। समावेशीकरण, समायोजन, अनुकूलन, क्रमिकता। उत्तर होगा डी, क्रम निर्धारण करने की क्षमता क्रमिकता कहलाती है। दूसरा सवाल, किस अवस्था में बालक वैज्ञानिक ढंग से सोचने की क्षमता विकसित कर लेते हैं? संवेदी क्रियात्मक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, मूर्त अवस्था में, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में। तो उत्तर हो जाएगा डी, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में। साथियों, एक बात और बता दूं आपको मैं, कई साथी बोलते हैं कि टेस्ट सीरीज से कुछ नहीं होता, तो आप यकीन जानिए, आप विस्तार से पुस्तकों को अध्ययन कीजिए, विस्तार से अच्छे से पढ़िए किताबों को, लेकिन साथ-साथ में ये जो टेस्ट सीरीज है इन्हें निकालते रहिए ताकि आपकी जो तैयारी है उसको धार लगती रहे। लेकिन टेस्ट सीरीज़ देखने से पहले यूट्यूब पर किसी की भी टेस्ट सीरीज़ देखें, यूँ तो सबकी अच्छी है, लेकिन पहले अपने विवेक का थोड़ा सा प्रयोग कर लें कि यूं ही उटपटांग सवाल बनाए जा रहे हैं या फिर पाठ्यक्रम के अनुसार सटीक जो पूछे जा सकते हैं वो बनाए जा रहे हैं। तो ये चीज़ ज़रूर आप ध्यान में रखकर देखा करें। चलिए तीसरा सवाल, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था के प्रमुख लक्षण है। वैज्ञानिक अमूर्त सोच, परिकल्पनिक निगमित तर्क, प्रस्थापनात्मक सोच, सभी। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था के प्रमुख लक्षण।
तो उत्तर क्या हो जाएगा? डी, सभी। अगला सवाल है, पियाजे के अनुसार वे क्रियाएं जिनके कारण व्यक्ति के विचारों, बुद्धि, भाषा में परिवर्तन होता है, संज्ञानात्मक क्रियाएं होती है वो, संवेदनशील क्रियाएं होती है, या क्रमिक क्रियाएं, या फिर सभी। उत्तर होगा ए, संज्ञानात्मक क्रियाएं। पांचवा सवाल, सीखने की गति एक समान नहीं होती, इसमें समय समय पर अंतर पाया जाता है तथा ग्राफ पर अंकित करने से एक रेखा बन जाती है, यह प्रक्रिया कहलाती है। अधिगम कारक, अधिगम वक्र, स्थानिक वक्र या सभी। बताइए क्या उत्तर होगा? तो उत्तर होगा बी, ये प्रक्रिया कहलाती है अधिगम वक्र। छठा सवाल है, अधिगम वक्र सीखने की क्रिया से होने वाली गति व प्रगति को व्यक्त करता है। अधिगम वक्र सीखने की क्रिया से मिलने वाली गति और होने वाली प्रगति को व्यक्त करता है। यह परिभाषा किसकी है? वॉटसन की, कोहलर की, गेट्स व अन्य की, या सभी की? उत्तर हो जाएगा सी, गेट्स व अन्य की। सातवां सवाल है, अधिगम वक्र का प्रकार है निम्न में से सरल रेखीय वक्र, उन्नतोदर वक्र, नतोदर वक्र, सभी। क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर होगा यहाँ पर डी, ये सभी अधिगम वक्र के प्रकार हैं। अधिगम वक्र चार प्रकार का होता है। सरल रेखीय वक्र हो गया पहला, दूसरा उन्नतोदर हो गया, तीसरा नतोदर हो गया, और चौथा एक और होता है मिश्रित वक्र। चौथा कौन सा होता है? मिश्रित वक्र। तो ये ध्यान रखिएगा आप। आठवां सवाल, क्या सीखने में सरल रेखीय वक्र बनते हैं? हाँ, नहीं, अनिश्चित बन सकते हैं।
तो उत्तर हो जाएगा सीखने में सरल रेखीय वक्र नहीं बनते हैं, बी। अगला, शारीरिक कौशल के सीखने में प्राय कौन से वक्र बनते हैं? उन्नतोदर, सरल रेखीय, नतोदर या सभी? बताइए। उत्तर हो जाएगा ए। अगला सवाल, इस वक्र में पहले सीखने की गति मंद तथा बाद में तेज हो जाती है, कौन सा वक्र है? उन्नतोदर वक्र में होता है ये, नतोदर में, दोनों में या फिर दोनों ही नहीं? उत्तर होगा बी, नतोदर वक्र में सीखने की गति पहले मंद होती है और बाद में तेज हो जाती है। ग्यारहवां सवाल है, वक्र जिसमें प्रारंभ में सीखने की गति मंद, मध्य भाग में तीव्र और अंत में पुनः मंद हो जाती है, मंद तीव्र मंद ये क्रम होता है, तो वो कौन सा वक्र होता है? उन्नतोदर, नतोदर, मिश्रित, सभी। बताइए कौन सा होगा? तो उत्तर हो जाएगा सी, मिश्रित। बारहवां सवाल है, सीखने का पठार, सीखने का पठार का अर्थ है कुछ समय बाद सीखने की प्रगति रुक जाना, कुछ समय बाद सीखना धीमे हो जाना, दोनों, दोनों ही नहीं। क्या उत्तर होगा? ए। सीखने में पठार कब बनते हैं? जब सामग्री में रुचि ना हो, जब आदतों में परिवर्तन हो, अवस्था परिवर्तन के दौरान, या फिर सभी। तो सीखने में पठार कब बनते हैं? उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सभी। अगला सवाल है, पठारों का निराकरण संभव है सीखने वाले को प्रेरणा देकर, सीखने की विधि में परिवर्तन करके, शारीरिक दुर्बलता को दूर करके, या सभी।
तो उत्तर हो जाएगा इसमें भी हमारा डी। इन सभी के द्वारा पठारों का निराकरण है जो संभव है। अगला सवाल है, इसका उत्तर आप कमेंट करके बताना। चिंतन है ज्ञानात्मक प्रक्रिया है ये, उच्च ज्ञानात्मक प्रक्रिया, निम्न ज्ञानात्मक प्रक्रिया या सभी? ये आप कमेंट करके बताइएगा कि चिंतन क्या है, किस प्रकार की प्रक्रिया है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की सूचना आपको मिलती रहे। जय हिंद।